हेलो एवरीवन, प्रीवियस क्लास में मैंने आप लोगों को मैग्नेटिक फ्लक्स के बारे में बताया। आज मैं आपको स्टार्ट करने जा रहा हूँ Faraday's experiment. ये आपका इस चैप्टर का सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक होता है Faraday's experiment, क्योंकि बिना इसके आप आगे के जो चैप्टर हैं एसी अल्टरनेटिंग करंट, वो चैप्टर आप समझ नहीं पाएंगे। ये चैप्टर ध्यान से समझे कि Faraday's experiment होता क्या है। फैराडे ने स्टार्टिंग में सबसे पहले ये सोचा, जैसे हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में पढ़ा हुआ है कि जब भी हम इलेक्ट्रिक करंट फ्लो कराते हैं किसी कंडक्टर के अंदर, तो उस कंडक्टर के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो जाता है। और उस समय ओर्स्टेड ने आपको बताया था कि जब भी आ, किसी भी करंट कैरिंग कंडक्टर को लेंगे तो अपने चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है। ये हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में पढ़ लिया है। तो चूँकि हम लोगों को ये भी पता है कि नेचर के पास सिमेट्री होती है, नेचर के अंदर सिमेट्री पाई जाती है। सिमेट्री का मतलब अगर कहीं भी आपका दिन हो रहा है तो दूसरी जगह आपका रात हो रहा होगा, कहीं अगर रात है दूसरी जगह आपका दिन हो रहा होगा, कहीं का टेम्परेचर हाई है तो दूसरी जगह का टेम्परेचर आपका लो होगा। ऐसे आपका बैलेंस होता है नेचर। वैसे ही हम ये कह सकते हैं कि अगर electric current magnetic field create करता है तो फैराडे ने ये सोचा कि मैग्नेटिक फील्ड भी क्या क्रिएट करना चाहिए, इलेक्ट्रिक करंट करना क्रिएट करना चाहिए। ये सोच को लेकर उन्होंने अपना एक एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किया, जिस एक्सपेरिमेंट को हम बोलते हैं Faraday's experiment. उस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने आपके सबसे पहले एक कॉइल ले लिया है और ये कॉइल के नीचे उन्होंने एक गैल्वानोमीटर लगा दिया और इस कॉइल से कोई भी आपका सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिक करंट नहीं लगाया, मतलब नहीं सेल नहीं बैटरी कुछ नहीं लगाया उन्होंने। उन्होंने एक यहाँ पे ले लिया एक मैग्नेट और इस मैग्नेट का इन्होंने बोला कि ये वाला जो पोल है वो आपका नॉर्थ पोल है और ये काफ़ी दूर इस प्रकार से रखा हुआ है। उन्होंने जब एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट किया, उन्होंने कहा कि जब भी अब आप इस मैग्नेट को अगर हम इस कॉइल के पास रखेंगे तो ये मैग्नेट अपने चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा और जब मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा तो इसके अंदर जो गैल्वानोमीटर लगा हुआ है, गैल्वानोमीटर में डिफ्लेक्शन होगा, मतलब सर्किट के अंदर करंट का फ्लो होना चाहिए। ऐसा सोचकर उन्होंने एक्सपेरिमेंट करना स्टार्ट किया। हमें पता है अगर ये नॉर्थ पोल है तो ये अपने अंदर से क्या निकाल रहा होगा, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। तो मैंने माना कि इस प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड लाइन इससे निकल रहा होगा, ऐसे करते हुए ये आपके मैग्नेटिक फील्ड लाइन इससे निकल रहे हैं, ये हम सपोज कर सकते हैं। ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस मैग्नेट से निकल रहा है। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन जब निकलता है तो हमें दिख रहा है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस कॉइल से भी पास करते हुए जा रहा है। One two three four five, five आपके मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस कॉइल से पास करते हुए जा रहे हैं।
तो उन्होंने देखा कि इस गैल्वानोमीटर में क्या कोई डिफ्लेक्शन दिख रहा है, तो उनको इस गैल्वानोमीटर में कोई डिफ्लेक्शन नहीं दिखा। मतलब हम ये कह सकते हैं कि अगर हम मैग्नेट को रखे हैं इसके पास, इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्रॉस कर रही है, पास कर रही है, इसका मतलब करंट क्रिएट होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने ये सोचा कि हो सकता है कि काफ़ी दूर है, इसको और पास ले लेकर आया जाए, और पास लाने पर उन्होंने ये देखा, ध्यान दीजिएगा कि अगर हम मैग्नेट को यहाँ बिल्कुल पास लेकर आते हैं, मान लेता हूँ मैग्नेट मैंने यहाँ पे रख लिया, और जब उन्होंने मैग्नेट को पास लेकर आया तो उस कंडीशन में मैग्नेटिक फील्ड लाइन उन्होंने क्रॉस कराया, तो देखा मैग्नेटिक फील्ड लाइन आपके कई सारे मैग्नेटिक फील्ड लाइन उससे क्रॉस कर रहे थे। जैसे ऐसे समझ सकते हैं, जब पास लाएँ तो ये आपका मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस प्रकार से बाहर निकल रहा है, ऐसे बहुत सारे मैग्नेटिक फील्ड लाइन इससे क्रॉस करने लगे, लेकिन फिर भी उन्होंने देखा कि इस गैल्वानोमीटर में कोई डिफ्लेक्शन आपका नहीं दिख रहा है। मतलब आपका यहाँ पे रुका हुआ था तब भी डिफ्लेक्शन आपका जीरो पर टिका हुआ था, और जब पास लेकर आए तब भी डिफ्लेक्शन आपका जीरो पर टिका हुआ था। लेकिन जब वो मैग्नेट को इतने दूर से इसके पास लेकर आ रहे थे तो उन्होंने एक चीज़ देखा, एक चीज़ नोट किया कि जब हम मैग्नेट को ऐसे पास लेकर आ रहे हैं, इस मैग्नेट को मैंने माना कि मैग्नेट यहाँ पे है, और जैसे मैंने इसको पास लेकर आया तो ये डिफ्लेक्शन आपका जो ऐसा था वो आपका इस प्रकार से दिख रहा था। मतलब जैसे पास लेकर आए लेकर आए, जैसे रुकते हैं डिफ्लेक्शन फिर से जीरो हो जाता है। तो उन्होंने कहा कि जब मैग्नेट को हम कॉइल के पास लेकर आते हैं, मोशन कराते हुए लेकर आते हैं, तब करंट क्रिएट क्रिएट हो रहा है, और जैसे रुकते हैं करंट की वैल्यू फिर से क्या हो जाती है, जीरो। और फिर उन्होंने क्या किया, इसी मैग्नेट को फिर से पीछे ले गए, और जब पीछे लेकर जाने लगे तो आपका डिफ्लेक्शन फिर से होने लगा, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में इस प्रकार से होने लगा, और जैसे रुकते हैं यहाँ पे फिर से करंट आपका क्या हो जाता है, जीरो। मतलब जब हम मैग्नेट को कॉइल के पास लेकर आ रहे हैं तब आपका जो डिफ्लेक्शन है वो आपका राइट साइड दिखा रहा है, और जब मैग्नेट को दूर लेकर जा रहे हैं डिफ्लेक्शन आपका क्या दिखा रहा है, लेफ्ट साइड। मतलब दोनों ही कंडीशन में करंट का फ्लो हो रहा है। तो ये बोला जाएगा, इससे उन्होंने ये बताया कि जब जब हम मैग्नेट को मोशन कराएंगे, जब जब मैग्नेट को हम मोशन कराते हैं या कॉइल को भी मोशन करा सकते हैं, इसको रेस्ट करके कॉइल को भी मोशन करा सकते हैं। मतलब कॉइल या मैग्नेट दोनों में से अगर किसी एक को या दोनों के बीच रिलेटिव मोशन कराएंगे तो उस कंडीशन में इस कॉइल के भीतर, इस कॉइल के अंदर एक करंट जनरेट हो जाता है, एक करंट क्रिएट हो जाता है, जिस करंट को नाम दिया जाता है इंड्यूस्ड करंट। उस करंट को बोला जाएगा इंड्यूस्ड करंट, और करंट के कारण इसमें जो पोटेंशियल क्रिएट होगा उस पोटेंशियल को बोला जाएगा इंड्यूस्ड ई एम एफ। और ये जो जो फिनोमेना आपका हो रहा है जिसके कारण करंट क्रिएट हो रहा है, इस टोटल फिनोमेना को नाम दिया जाता है Electromagnetic induction.
इस फिनोमेना को बोला जाएगा Electromagnetic induction. और इसमें यह भी क्वेश्चन क्रिएट होता है कि ऐसा क्या हो रहा था कि यहाँ पे रुका हुआ था वो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट नहीं हुआ, यहाँ पे रुका हुआ तब भी मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट नहीं हुआ, लेकिन जब मोशन हो रहा है तभी मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो रहा है। तो यहाँ पे आप ये समझ सकते हैं कि जब जब हम, अ, मैग्नेट को इसके पास लेकर आ रहे हैं तो देख रहे हैं मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या हो जो क्रॉस कर रही थी वो आपका धीरे धीरे इंक्रीज हो रही है, और जब दूर लेकर जा रहे हैं तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन डिक्रीज हो रही है। इसका मतलब ये है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन अगर चेंज होती हैं तभी आपका इलेक्ट्रिक करंट क्रिएट होता है। अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइन चेंज नहीं हो रही हैं आपका उस कंडीशन में करंट क्रिएट नहीं होगा। तो ये भी बोला जा सकता है कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन चेंज हो रही है इसका मतलब क्या है, फ्लक्स चेंज हो रहा है, मतलब चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स आपका क्रिएट्स मैग्नेट इलेक्ट्रिक करंट। जब भी हम मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज करेंगे इलेक्ट्रिक करंट क्रिएट होगा और इस फिनोमेना को बोला जाएगा Electromagnetic induction और इस एक्सपेरिमेंट को बोला जाता है Faraday's experiment. ये आपका एक्सपेरिमेंट आपका माइंड में रहे। अ, एक और कई दो और एक्सपेरिमेंट हम कर सकते हैं फैराडेज में, दो एक्सपेरिमेंट और कर सकते हैं। उसमें क्या लेंगे कि हम ये जो कॉइल लिए हैं, अ, एक कॉइल ऐसे ही रखेंगे, यहाँ मैग्नेट के प्लेस पे एक करंट कैरिंग कॉइल ले लेंगे और जब करंट कैरिंग कॉइल लेंगे और उसको भी मोशन कराएंगे तभी आपका मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंजेज आएगा, क्योंकि करंट कैरिंग कॉइल भी मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है। वहाँ पे भी आप देखेंगे आपका यहाँ पे एक इंड्यूस्ड करंट क्रिएट होगा। ये जो आपका राइट साइड लेफ्ट साइड दिखा रहा है इसका मतलब जब पास लेकर आते हैं तो मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज करता है तो करंट आपका पॉजिटिव दिखाएगा और मैग्नेटिक फ्लक्स डिक्रीज करता है तो करंट आपका नेगेटिव दिखाएगा। मतलब करंट आपका पॉजिटिव नेगेटिव दोनों ही क्रिएट होता है इसमें। डीसी करंट में हम लोग अभी तक जो करंट पढ़ते आए थे इसके पहले हमेशा आपको पॉजिटिव करंट मिला था, नेगेटिव करंट नहीं मिला था। लेकिन अब से Electromagnetic induction के बाद जब हम एसी पढ़ेंगे वहाँ पे भी आप देखेंगे करंट पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों मिलेगा। वो आगे हम पढ़ेंगे, उसको अल्टरनेटिंग करंट बोलेंगे, क्यों बोलेंगे वो आगे पढ़ेंगे, लेकिन अभी के लिए याद रखें Faraday's experiment. इसमें कुछ लॉ है फैराडेज लॉ, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में, अ, उसको पढ़ लेंगे फैराडेज लॉ, और, अ, वो कैसे उसका डेरिवेशन होता है वो। Thank you.